हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सिंघाड़े का हलवा बनाने की रेसिपी। हमें चाहिए कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, तीन चम्मच चीनी, तीन चम्मच देसी घी, पिसी हुई इलायची और आधा कप सिंघाड़े का आटा। एक पैन में हम देसी घी डालेंगे। देसी घी गर्म होते ही हम उसमें सिंघाड़े का आटा डाल देंगे और उसे अच्छे से चलाते रहेंगे। अब हम एक दूसरे बर्नर पर एक ग्लास पानी में तीन चम्मच चीनी मिलाकर उसे बॉईल करने के लिए रख देंगे। आटे को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि वो ब्राउन ना हो जाए। हमारा आटा अच्छे से ब्राउन हो चुका है और अब हम इसमें चीनी वाला पानी मिलाकर इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे ताकि आटे में लम्प्स ना पड़े। अब हम इसमें पिसी हुई इलायची मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम हलवे को पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारा हलवा रेडी है और हम इसे तुरंत एक प्लेट में पलटकर फैला देंगे। ठंडा होने पर हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और हमारा व्रत के लिए बनाया गया स्वादिष्ट हलवा तैयार है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करिए और आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है ये कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइए। Thank you for watching.